नमस्काल, मैं सुप्रियाशित्री जीवेनिन के तरफ से एक बार फिर आप लोगों के समक्ष, कुछ इस्मर्णिया गाथाय कारिक्रम लेके आई हूँ इस कारिक्रम के माध्यम से मैं प्रयाश करूंगे इतिहास के पन्नों से कुछ ऐसी बेक्तित्व की गाथाय आपके समक्ष रखों जो हमारे लिए सदेव प्रेणा दायक है आज इतिहास के समर्णिया गाथाय में विनायक दामोदर सवरकरजी के जीवनी पर कुछ प्रकास चालने का प्रयास कर रही हूँ विनायक दामोदर सवरकरजी भारत्य स्वतंत्रा आंदोलन के अग्रिम पंक्ति के सेनानी और प्रकर राष्ट्रवादी नीता थे उन्हें प्राया स्वतंत्र वीर, वीर सवरकर की नाम से संबोधित किया जाता है हिंदु राश्ट्र की राचनितिक विचारधारा हिंदु तुअ को पिक्षित करने का बहुत बड़ा श्रय सवरकर जी को जाता है वेना कीवल स्वाधिंता संग्राम के एक तेजस्वी सेरानी थे अपितु महान क्रांतिकारी चिंतक, सिंद हस्त लेखक, कभी ओजस्वी वक्ता तथा दुर्दर्श्री राजनिता भी थी वे एक ऐसे इतिहास कार्वी है जिन्होंने हिंदु राष्ट्र की विजय को के इतिहास को प्रमानिक धंग से लिपिवद्द किया है उन्होंने 1857 के प्रतम सोतंत्र समर का संसनी खेज वह खूजपूर्ण इतिहास लिखकर ब्रिटिस शासन को हिला कर रख दिया था वे एक वकिल, राजनितिक्य, कभी, लेकक और नातका थे उन्होंने परिबर्तित हिंदूों के हिंदू धर्म को वापस लोटाने हेतु सतत प्रयास की एवम आंदोलन चलाए सवरकर्ण ने भारत के एक सार के रूप में एक सामुहिक हिंदू पैचान बनाने के लिए हिंदूत्व का सब्द कड़ा उनके राजनितिक दर्शन में उपयोगदी उतवाद, तर्क वाद, सकरात्मक वाद, मानवता वाद और सर्वभौमिक्ता वाद, विवहारिक्ता और यथार्त वाद के तत्व थे सब्रकर जी एक कटर तर्क संगत व्यक्ती थे, जो सबी धर्मों में रूडिवादी विश्वासों का फिरोध करते थे विनायक जी का जनम महारास्ट्रा तत कालिन नाम मुंबई प्रांत में नासिक के निकट भागुर गाउं में हुआ था उनकी माता जी का नाम राधाबाई तता पिता जी का नाम दामोदर पंध सवरकर था इनकी दो भाई गनेश वो नारायन दामोदर सवरकर तता एक बहन नैनाबाई थी जब एक केवल नौ वर्ष के थे तबी हैजे की महामारी में उनकी माता की देहांत हो गया इसके साथ वर्ष बाद सन्न उन्नीस अठारा सो निनानब्बे में प्लेग की महामारी में उनके पिता भी स्वर्गवसी सिधारे इसके बाद विनायक एक बड़े भाई गनेश ने परिवार के पालन पोशन का कारियर समहाला दुख और कठिनाई की इस घड़ी में गनेश के व्यक्तित्वा का बिनायक पर गयरा प्रबाव पड़ा बिनायक ने शिवजी हाई स्कूल नासिक से 1901 में में परिक्षा पास की बचपन से ही वे पड़ाकू तो थे ही अपी तो उन दिनों उन्होंने कुछ कविताय भी लिखी थे आर्थिक संकट के बावजूद बावराओं ने बिनायक की उच्च सिक्चा की इच्चा का समर्थन किया इस अवधी में बिनायक ने स्थानिया नौ युवकों को संगठित करके मित्रो मेला का आयोजन किया सिक्रही इन नौ युवकों में राष्ट्रेता का भावना के साथ क्रांति की ज्वाला जागू थी 1902 में मेट्रिक की पड़ाय पूरी करके उन्होंने पूने में फर्गिूसेन कॉलेज से बिहे किया 1904 में उन्होंने अभिनाव भारत नामक एक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना के 1905 में बंगाल के बिभाजन के बाद उन्होंने पूने में बिदैसी वस्त्रों की होली जलाई फर्गिूसेन कॉलेज पूने में भी वे राष्ट्र भक्ती से ओध प्रोध ओजुस्वी भासन देते थे बालकांगादर तिलक के अनुमोदन पर 1906 में उन्हें स्यामचे कृष्णवर्मा छात्र वृती मिले इंडिन सोशिलोजिस्ट और तलवार नामक पत्रिकाओं में उनके अनिक लेक प्रकाशित हुए जो बाद में कलकता के युगांतर पत्र में भी छपे दस में 1907 को उन्होंने इंडिया हाउस लंडन में प्रथम भारत्य स्वतंत्र संग्राम के स्वर्न जयनती मनाई इस अउसर पर बिनायक सबरकर ने अपनी ओजस्वी भासन में प्रमानो सहित 1857 के संग्राम को गदर नहीं अपीतु भारत के स्वतंत्रे का प्रथम संग्राम सिद्ध किया जून 1908 में इनकी पुस्तक The Indian War of Independence 1857 तयार हो गई परन्तु इसके मुद्रन की समश्य आई इसके लिए लंडन से लेकर पैरिस और जर्मनी तक प्रयास किये गए किन्तु वे सभी प्रयास असफल रहे बाद में यहाँ पुस्तक किसी प्रकार गुप्त रूप से हॉलेंड से प्रकाशित हुई और इसकी प्रतिरिया फ्रांस पहुचाई गई इस पुस्तक में सवरकर ने 1857 के सिपाही विद्रुक को ब्रिटिश शरकार के खिलाव स्वतंत्र के पहली लड़ाई बताया मैं 1909 में इन्होंने लंडन से बार एट लौ वकालत की परिक्षा उत्तिर्न की परन्तु उन्हें वहाँ वकालत करने की अनुमती नहीं मिली इस पुस्तक को सवरकर जी ने पिक विक पेपर्स वर स्काउट्स पेपर्स के नाम से भारत पहुचाई थी इंडिया हाउस की गतिवीदिया विर सवरकर ने लंडन के ग्रेज इन लौ कॉलेज में प्रवेस लेने के बाद इंडिया हाउस में रहना सुरू कर दिया था इंडिया हाउस उस समय राज्रितिक गतिवीदियों का केंद्रे था जिसे पंडित स्याम प्रशाद मुखर जी चला रहे थे सवरकर ने Free India Society का निर्मान किया जिससे वे अपने साथी भार्तिय छात्रुप्यों सोतत्र के लड़ाई को प्रीरित करते थे सवरकर जी ने 1857 की क्रांती पर आधारित किताबे पड़ी और The History of the World of Indian Independence नामा किताब लिखी उन्होंने 1857 की क्रांती के बारे में गहन अधियन किया कि किस तरह अंग्रेजों को जड़ से उखाड़ा जा सकता है लंडन और मरसिले में गिरफतारी लंडन में रहते हुए उनकी मुलाकात लाला हर्दियाल से वुई जो उन दिनों इंडिया हाउस को देखरे करते थे एक जुलाई 1909 को मदनलान धिम्ला द्वारा विलियम होट करजन वाईली को गोली मार दिये जाने के बाद उन्होंने लंडन टाइम्स में एक लेक भी लिखा था तेरा में 1910 को पैरिश से लंडन पहुँचने पर उन्हें गिरफतार कर लिया गया परन्तु 8 जुलाई 1910 को SS मोरिया नामग जहाज से भारत ले जाते हैं सीवर होल के रास्ते से ये भाग निकले 24 दिसंबर 1910 को उन्हें आजीवन कारावास की सजादी गई इसके बाद 31 जन्वरी 1911 को इन्हें दोबारा आजीवन कारावास दिया गया इस प्रकार सबरकर को ब्रिटिस सरकार ने क्रांती कारियों के लिए दोदो आजीवन कारावास की सजादी जो विश्व के इतिहास की पहली एवं अनोखी सजा थे सबरकर के अनुसार मात्र भूमी तेरे चर्णों में पहले ही मैं अपना मन अर्पित कर चुका हूं देश सेवा ही इश्वर सेवा है यहां मानकर मैंने तेरी सेवा के माध्यम से भगवान की सेवा की सबरकर ने अपने मित्रों को बंबनाना और गुरिला पदत्ती से युद्ध करने की कला सिखाए 1909 में सबरकर्ण के मित्र और अनुयाई मदनलाल धिंगरा ने एक सारवजनिक पैठप में अंग्रस अफसर करजन की हत्याकर्ण धिंगरा की इस काम से भारत और ब्रिटेन में क्रांतिकारिया गतिवीदी बढ़ गई सबरकर्ण ने धिंगरा को राजनितिक और कानुनी सयोग दिया लेकिन बात में अंग्रेज सरकार्ण ने एक गुप्त और प्रतिबंदित परिक्षन का धिंगरा को मौत की सजा सुना दिया जिससे लंडन में रहने वाले भारत्य छात्रा भड़क गए सबरकर्ण ने धिंगरा को एक देजवक्त बता कर क्रांतिकारी वित्रों को और उग्र कर दिया था सबरकर्ण की गतिवीदियो को देखते वे अंग्रे सरकार्ण ने हत्या की योजना में सामिल होने और पिस्तोले भारत भेजने के जुर्म में फसा दिया जिसके बाद सवरकर को गिरफतार कर लिया गया अब सवरकर को आगे के अभियोग के लिए भारत ले जाने का विचार किया गया जब सवरकर को भारत जाने की खबर पता चले तो सवरकर ने अपने मित्रों को जहां से फ्रांस के रुकते वक्त भाग जाने की ओजना पत्र में निखी जहां जुरुका और सवरकर खिर्की से निकल कर समुंद्र के पानी में तैरती हुए भाग गए लेकिन मित्र को आने में देर होने की वज़े से उन्हें फिर से गिराफ़तार कर लिया गया सवरकर की गिराफ़तारी से फ्रेंज सरकार ने ब्रिटिश सरकार का विरोध किया नासिक जिल्ले के कलेक्टर जैंशन की हत्या के लिए नासिक सर्यत्रकांड के अंतरकत इन्हें 7 अप्रेल 1911 को काला पानी की सजा पर सेलुलर जेल भेजा गया उनके अनिसाल इहां सवतंत्रा सेनानियों को कड़ा परिक्षम करना पड़ता था कैदियों को यहां नार्यल छिल कर उसमें से देल निकालना पड़ता था साथ की इन्हें यहां कोल भूम में बैल की तरह जूत कर सर्सो वा नार्यल आदी का देल निकालना पड़ता था इसके अलावा उन्हें जेल के साथ लगे वा बाहर के जंगलों को साफ कर दलदली भूमी वा पहाडी छेत्र को समतल भी करना होता था रुखने पर उन्हें करी सजा वा बेत वा पूरों से पिटाई की जाती थी इतने पर भी उन्हें भरपेज खाना नहीं दिया जाता था सवरकर 4 जुलाई 1911 से 21 में 1921 तक पोच ब्लेर की जेल में रहे 1920 में वल्लभाई पचेल और बालकंगतर तिलग के कहने पर बिटिश कानून न तोरने और विद्रो न करने की सर्थ पर उनकी रिहाई को गर कई लोगों द्वारा शुरू से ही उन्हें भारत रत्न के मांग की जा रही थी रत्नागिरी में प्रति बंदेत स्वतंत्रा 1921 में उक्तोने पर वेस्वदे स्लोटे और फिर तीम साल जेल भूगी जेल में उन्होंने हिंदुत्वोपर सोद ग्रत लिखा मार्च 1925 में उनकी भेट राष्ट्रय स्वयम सेवक संके संस्थापक डॉक्टर हेट केवर से हुए फरवरी 1931 में इनके प्रयासों में से बंबई में पतित पावण मंदिर की स्थापना में जो सबी हिंदुओं के विली समान रुप से खुला था 25 परवरी 1931 को सवर करने बंबई प्रेसिडेंसी में हुए अस प्रियशता उन्मुलन सम्मीलन की अध्यक्षता की 1937 में पे अखिल भार्थ्य हिंदुद महासवा के कर्णवती अहमदाबाद में हुए 1927 की अध्यक्ष चुने गये 15 अप्रेल 1938 को उन्हें माराथी साहित्य सम्मीलन का अध्यक्ष चुना गया 14 दिसंबर 1937 को नावपूर की एक जन सभा में उन्होंने अलग पाकिस्तान के लिए चल रहे प्रयासों को असफल करने की प्रेना दी थी 22 जुन 1941 को उनकी वेठ नेताच सुबस्चंद्रवोस से लिए 9 अक्टुबर 1942 को भारत की सवकंत्रा के निवेदन सहीत उन्होंने चर्चिल की तोड़ पर भेज कर सुचित किया सवरकर जीवन भर अखट्ण भारत के पक्ष में रहे सुतत्रता प्राप्ति के माध्यमों के बारे में गांगती और सवरकर का एक्तम अलग दिर्ष्ट को था 19 अप्रेल 1945 को उन्होंने अखिल भारतिय रजवाड़ा हिंदू सवासमेलिंग की अध्यक्चिता के अप्रेल 1946 में बंबय सरकार ने सवरकर जीकी लिखे साहित्य पर से प्रतिबंध हटा लिया 1947 में इन्होंने भारतिय भारत विवाजन का विरोध किया मात्मा रामचंद्र वीर नामक हिंदू महासवा की नेता एवं संत ने उनका समर्धन किया वीर सवरकर 20.7 अब्दी के सबसे बड़े हिंदू वादी रहे विनायक दामुकर दामुलर सवरकर को बच्मत से हिंदू सबसे बिहत लगाओ था वीर सवरकर ने जीवन भर हिंदू और हिंदूस्तान के लिए ही काम किया वीर सवरकर को छे बार अखिल भारतिय हिंदू महासवा का राष्ट्रे अध्यक्ष चुना गया 1937 में उन्हें हिंदू महासवा का अध्यक्ष चुना गया जिसके बाद 1938 में हिंदू महासवा को राजनीतिक दल खोशित कर दिया गया हिंदु राष्ट्रे की राष्ट्रेतिक बिचार धारा को पिक्सित करने का बहुत बड़ा श्रय सवरकर को जाता है उनकी इस बिचार धारा के कारण आजादी के बाद की सरकारों ने उन्हें वह महत्वा नहीं दिया जिसके वेवास्तविक हगदार थे इस अवसर पर प्रतिक्रिया व्यर्ट करते हुए उन्होंने पत्रकारों से कहा कि मुझे स्वराज्य प्राप्ति की खुशिये परतुव खंडित है इसका दुख है उन्होंने यह वे कहा कि राज्य की सिमाए नदी तथा पहाडों या संधी पत्रों से निर्धारित नहीं होती वेदेश के नौ युवकों के सौर्य, धैर्य, त्याग एवं पराक्रम से निर्धारित होती है पांच फरवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या के उपरांत उन्हें प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट धारा के अंतरगत गिरफतार कर लिया गया 10 नवेंबर 1957 को नए दिर्धी में आयोजित हुए 1857 के प्रत्थम भारत्य स्वतंत्रा संग्रम में के सातवती समारों में वे मुख्य वक्ता रहे 8 अक्टूबर 1999 को उन्हें पूने विश्व विद्य लाई में डिलीट अर्थात डॉक्टर ओफ लेटर्स की मानत उपादे से आलंकरत किया सिटंबर 1965 से उन्हें तेज ज्वर ने आगे रा जिसके बाद इनका स्वस्त गिरने लगा 1 परवरी 1966 को उन्होंने मृत्यू पर्यंत उपुआस करने का निर्ने लिया 26 परवरी 1966 को बंबै में भार्थ्य समय नुसार प्रात्त दस बजे उन्होंने पातिर सरीर छोड़कर परम धाम को प्रस्थान किया सवरकर के अनुसार हिंदू समाज साथ बेडियों में चक्रा हुआ था सपर्ष बंदी, रोटी बंदी, बेटी बंदी, त्यफशाई बंदी, सितू बंदी, वेदू बंदी, सुद्धी बंदी सवरकर जी ने बहुत सारे किताबे लिखी, उन्हें से कुछ चुनिंदा किताबों के नाम में उल्लेक कर रहे हुँ काला पानी, मोपला, सवरकर समागरा सवरकर जी एक महान समाज सुदारग भी थे उनका ग्रेड विश्वास था कि समाजिक एवं सर्वजनिक सुदार बराबरी का महत्वर रखते हैं वे एक दूसरे के पूरक है उनके समय में समाज बहुत से कुरितियों और बेडियों के बंदनों में जकड़ा हुआ था इस कारण हिंदू समाज बहुत ही दुर्बल हो गया था अपने भासनों, लेखों, वो कृतियों से इन्होंने समाज सुदार के निरंतर प्रयास की 1924 से 1937 का समय इनके जीवन का समाज सुदार को समर्पित काल रहा ये थी पिना एकदा मुदर सवरकरजी की कुछ समर्णिया गाता है मैं आसर करती हूँ मेरी ये प्रयास आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हूँ इस तो इस वीडियो को शेयर कीजिए आगे की इस सीरीज में आप कौन सा प्रयक्तित हुआ का जीवनी के बारे में जानना चाते हैं प्रयप्या नीचे कॉमेंट सेक्षिन में आप कमेंट करें धन्यवाद